हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में number magic mathematics text book class eight chapter number one rational number exercise 1D के क्वेश्चनों का सॉल्यूशन और आंसर देखेंगे। तो वन डी का जो क्वेश्चन और सॉल्यूशन है उसमें आपको क्या करना है, रेशनल नंबर का डिवीजन करना है। तो इसमें क्या होता है, जब रेशो में दिया होता है A upon B ratio C upon D, तो यहाँ पर हम जो रेशो है इसको रिमूव करते हैं और जो हमारा सी अपॉन डी है इसको हम डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर बना लेते हैं और जो न्यूमरेटर उसको डिनोमिनेटर बना के उसका मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए, फिर हम इसके क्वेश्चनों को मल्टीप्लाई करते हैं, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर। चलिए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। डिवाइड द फॉलोइंग, यहाँ पे फर्स्ट दिया हुआ है डिवाइड द फॉलोइंग, तो यहाँ पर हमको क्या करना है, डिवाइड करना है। It means two by three by minus four upon nine, ये हमको डिवाइड करना है। तो डिवाइड करना निशान लगा हुआ है ये आपका, तो यहाँ पे क्या किया, डिवाइड के निशान को हमने रिमूव किया तो डिनोमिनेटर जो हमारा वो न्यूमरेटर बना और जो न्यूमरेटर था वो डिनोमिनेटर। तो यहाँ पे two upon three multiply nine upon minus four, इसको सॉल्व करेंगे, थ्री से नाइन कट हो जाएगा थ्री टाइम एंड टू से फोर कट हो जाएगा टू टाइम, तो हमारे पास क्या बचेगा, one upon one multiply three upon minus two. इसको सॉल्व करेंगे आगे तो आंसर क्या आएगा हमारा, minus three by two. Second eleven upon twenty four by minus five upon eight, तो यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे, डिवाइड करेंगे तो आपका जो डिवाइड होगा वो क्या होगा, डिवाइड का साइन चेंज करके मल्टीप्लाई का साइन हो जाएगा और यहाँ पे जो आपका न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर बन जाएगा और जो डिनोमिनेटर वो न्यूमरेटर। इसको सॉल्व करेंगे, एट से कट हो जाएगा, एट थ्री जब twenty four, eleven upon multiply minus five नीचे दिया हुआ है, तो यहाँ पे इलेवन अपॉन थ्री बचा फर्स्ट में हमारा और सेकंड बचा हमारा वन अपॉन माइनस फाइव। इसको सॉल्व करेंगे, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई कर देंगे और डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर, तो क्या आएगा हमारा answer, minus eleven upon fifteen. ऐसे ही थर्ड क्वेश्चंस को करेंगे, डिवाइड की जगह पे मल्टीप्लाई और न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर वैल्यू बनाएंगे और डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर, ये वैल्यू हमारी बनी। इसको सॉल्व करेंगे तो टू से हमारा कैंसिल हो जाएगा, टू फोर जा एंड टू सिक्स जा, आंसर कितना आएगा हमारा सॉल्व करने पे नाइन अपॉन ट्वेंटी। यहाँ पे देखिए दोनों पे पास में माइनस है तो माइनस और माइनस का जब मल्टीप्लाई होगा तो प्लस साइन में चेंज हो जाएगा।
ऐसे ही आपको fourth, fifth and six question करने हैं। फोर्थ का आंसर आपका आएगा minus one upon ten, fifth का आएगा minus seventeen upon twelve and six का आएगा आपका माइनस सेवन अपॉन एटीन। ये आपके आंसर आएंगे। क्वेश्चन नंबर टू दिया था आपका simplify the following. Simplify the following करना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका न्यूमरेटर डिनोमिनेटर फर्स्ट में नहीं दिया है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको अज्यूम करेंगे कि वन हमारा डिनोमिनेटर है। डिवाइड का साइन चेंज करेंगे तो किसका साइन लग जाएगा, मल्टीप्लाई का। इसको सॉल्व करेंगे तो आगे हमारा आंसर क्या आएगा, minus one upon minus eight, minus minus क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या बचेगा वन अपॉन एट। ये हमारा आंसर क्या बचेगा वन अपॉन एट। सेकंड को सॉल्व करेंगे तो सेकंड में हमारा आंसर आएगा minus nine upon two. Third को सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आएगा सेवन अपॉन थ्री। ऐसे ही फोर, फिफ्थ एंड सिक्स को सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पे आप देखिए कि आपका जो सिक्स है इसमें वैल्यूज किस में दी हुई है, मिक्स फ्रैक्शन में दी हुई है। तो मिक्स फ्रैक्शन की वैल्यू को सबसे पहले हम किस वैल्यू में चेंज करेंगे, इसको हम चेंज करेंगे सबसे पहले हमारी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में। तो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करने के लिए सेवन टू जब फोर्टीन एंड टू सिक्सटीन, तो हमारा कितना आएगा सिक्सटीन अपॉन सेवन। एट से कट हो जाएगा, एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, तो टू अपॉन सेवन प्लस, अब यहाँ पे दोनों पास में क्या था, माइनस और माइनस था, माइनस टू माइनस एट, तो यहाँ पे माइनस माइनस कैंसिल आउट हुआ, तो हमारा क्या साइन हुआ, प्लस, आंसर हमारा आ रहा है two upon seven. Next question, question number third में दिया हुआ है फिल इन द ब्लैंक्स। अब इसको आप सॉल्व करके कर सकते हैं। तो इसमें क्या है, जो वैल्यू आपकी डिवाइड में है उस वैल्यू से सॉल्व करेंगे जैसे कि पहले किए, और उसके बाद इनके आंसर लिखेंगे। फोर्थ नंबर दिया हुआ है the product of two rational number is minus twenty three upon nine, if one number of one of the number is forty six upon three, find the other number. यहाँ पे प्रोडक्ट दिया है टू रेशनल नंबर का, तो सपोज करते हैं हम कि हमारा जो फर्स्ट नंबर है वो दिया हुआ है forty six upon three, second number जो है हमारा उसको हम एक्स मान लेते हैं। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमने बनाया x multiply forty six upon three is equal to minus twenty three upon nine. Forty six upon three को क्या करेंगे, ट्वेंटी थ्री अपॉन नाइन में डिवाइड करेंगे, तो डिवाइड का जो साइन है वो हमारा चेंज होगा, तो क्या होगा मल्टीप्लाई, और जो वैल्यू है फोर्टी सिक्स अपॉन थ्री ये हमारी चेंज हो जाएगी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में। तो यहाँ पर इसको सॉल्व करने पे आंसर क्या आएगा, minus one upon three multiply two, it means जो हमारा सेकेंड नंबर है वो क्या है minus one upon six. Fifth number question दिया था the by what rational number should be multiply five upon twenty twelve so that the product is minus two upon nine.
तो सपोज करते हैं कि वो नंबर x है जिससे हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, जिसको मल्टीप्लाई करने पे जो हमारा प्रोडक्ट है वो क्या आएगा, माइनस टू अपॉन नाइन। ये हमारी इक्वेशन बनी। या फाइव अपॉन ट्वेल्व को क्या किया हमने, डिवाइड किया, डिवाइड का साइन चेंज किया तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर ये हमारे क्या हुए, दोनों चेंज हुए। इसके बाद में इसको सॉल्व किया तो आंसर आया minus eight upon fifteen. It means वो रिक्वायर्ड नंबर हमारा क्या है, माइनस एट अपॉन फिफ्टीन, जिसको मल्टीप्लाई करने पे हमारा आंसर क्या आएगा, minus two upon nine. Six number question, six number question में दिया है by what rational number should be divided minus twelve upon eighty one so that quotient is minus two upon three. ऐसा कौन सा नंबर है जिसको डिवाइड करने पे हमारा क्वोशेंट क्या बचेगा, माइनस टू अपॉन थ्री। तो सपोज करते हैं हम कि हमारा twenty eight upon eighty one क्या है, वो नंबर है। Let that number be x. तो हम सपोज कर लेते हैं वो नंबर हमारा क्या है, एक्स है, जिसको twenty eight upon eighty one से डिवाइड करने पे हमारा जो क्वोशेंट है वो क्या बच रहा है, माइनस टू अपॉन थ्री। इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर क्या आएगा हमारा, फोर्टीन अपॉन ट्वेंटी सेवन। तो वो नंबर हमारा क्या हो जाएगा, fourteen upon twenty seven. Seventh number question दिया हुआ है डिवाइड द सम। अब यहाँ पे दिया है divide the sum of the difference. अब यहाँ पे जो दो नंबर दिए हैं सबसे पहले इनका क्या करेंगे, सम। सम करने पे हमारा क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, minus nineteen upon thirty six, और इनको डिफरेंस निकालने पे हमारा आएगा थर्टीन अपॉन थर्टी सिक्स। अब यहाँ पे हमने दोनों नंबर्स का क्या किया, सबसे पहले सम निकाला और डिफरेंस निकाला। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम क्या करेंगे, सम को डिवाइड करेंगे किससे, डिफरेंस से। तो सम हमारा कितना आया, minus nineteen upon thirty six, और डिफरेंस हमारा क्या आया, thirty six, thirteen upon thirty six. Divide का साइन अडक्ट करेंगे तो मल्टीप्लाई का साइन यूज होगा, तो यहाँ पर हमारा nineteen upon thirty six multiply thirty six upon thirteen, thirty six thirty six cancel out, तो आंसर क्या बचा, nineteen upon thirty six. Question number eight same है जैसा कि हमने सेवन नंबर किया था। इसमें सबसे पहले सम करना है और फिर इसका प्रोडक्ट। सबसे पहले सम करेंगे तो आंसर आएगा eighteen upon sixty three, product करने पे आएगा forty four upon sixty three. According to question sum को क्या करना है, डिवाइड करना है प्रोडक्ट से। सम हमारा एट अपॉन सिक्सटी थ्री था और प्रोडक्ट हमारा forty four upon sixty three. Divide का साइन चेंज करेंगे, मल्टीप्लाई का लग जाएगा, डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर चेंज वैल्यू हो जाएंगी। इसके बाद सॉल्व करने पे आंसर आएगा हमारा two upon eleven.
क्वेश्चन नंबर नाइन दिया था, the area of rectangle is six one zero metre square. यहाँ पे ब्रेड्थ दी हुई है सिक्सटीन टू अपॉन थ्री और लेंथ हमको फाइंड करनी है। तो एरिया ऑफ क्या है six one zero metre square, breadth हमारी सिक्सटीन टू बाई थ्री, ये मिक्स फ्रैक्शन में है तो इसको सबसे पहले इम्प्रॉपर में चेंज करेंगे। लेंथ हमारी दी हुई है एक्स, हमने सपोज की, तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल हमारे पास में होता है length multiply breadth equal to जो एरिया दिया है। तो यहाँ पे लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ किया, लेंथ की वैल्यू एक्स, ब्रेथ हमारी कितनी है सिक्सटीन टू बाई थ्री और एरिया हमको दिया हुआ है सिक्स वन जीरो। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने जो वैल्यू दी हुई थी हमारी ब्रेथ की उसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज किया। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करने के बाद फिफ्टी अपॉन थ्री इसको डिवाइड करेंगे सिक्सटी सिक्स वन जीरो में, मल्टीप्लाई लग जाएगा, सॉल्व करने पे आंसर आएगा one eighty three upon five. अब ये हमारी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन वैल्यू है, इसको हम क्या करेंगे हमारी मिक्स फ्रैक्शन वैल्यू में चेंज करेंगे। तो मिक्स फ्रैक्शन में आंसर आएगा हमारा जो लेंथ है वो सिक्सटी थ्री थ्री बाय फाइव, ये हमारा आंसर हो जाएगा। Question number ten, a ribbon sixty one one by four metre long has been cut into thirty five piece, what is the length of each piece. अब जो रिबन है वो टोटल कितनी है सिक्सटी वन वन अपॉन फोर। अब इसको ये हमारा मिक्स फ्रैक्शन में इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में टू फोर्टी फाइव अपॉन फोर कितने पीस में डिवाइड किया है थर्टी फाइव पीसेस में। तो यहाँ पे डिवाइड करेंगे थर्टी फाइव से, डिवाइड का साइन चेंज करेंगे, मल्टीप्लाई का साइन लग जाएगा, मल्टीप्लाई का साइन लगेगा, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में चेंज होगा और डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में। इसको सॉल्व करने पे आएगा सेवन अपॉन फोर। ये हमारा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन वैल्यू आई, इसको प्रॉपर फ्रैक्शन वैल्यू बनाएंगे तो क्या होगा मिक्स फ्रैक्शन में वन थ्री बाय फोर। तो ईच पीस की जो लेंथ है वो कितनी है one three by four. Question number eleven, cost of two one by two K G sugar कितना दिया है fifty eight three by four, five by two K G है टोटल। तो ईच के जी का, तो अब एक के जी का क्या होगा two thirty five by four को फाइव बाई टू से डिवाइड करेंगे हम, फाइव बाई टू से डिवाइड करने पे हमारा आंसर क्या आएगा twenty three one upon four. It means जो वन के जी शुगर है उसका जो कॉस्ट है वो है twenty three one by two. Twelve number question, total length of cloth कितनी दी है ninety four one by two metre. It means हमारी one eighty nine upon two improper fraction में वन यूनिफॉर्म की लेंथ क्या है नाइन बाय फोर। तो जो लेंथ है वो कितनी है नाइन बाय फोर की कितनी एक यूनिफॉर्म बन रही है। अब हमारे पास में टोटल है वन एट्टी नाइन अपॉन टू, इसको डिवाइड कर देंगे नाइन अपॉन फोर से, डिवाइड का साइन चेंज होगा मल्टीप्लाई में और न्यूमरेटर डिनोमिनेटर हमारे दोनों इंटरचेंज होंगे। सॉल्व करने पे हमारा आएगा 42। इट मीन्स हमारी जो टोटल 189 बाई टू जो हमारा कपड़ा है इसमें से हम टोटल 42 यूनिफॉर्म को बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 दिया है, सीट क्वालिटी कितनी दी हुई है 1371 by two K G. It means two seventy by two, ये हमारा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में। टोटल नंबर ऑफ फार्मर कितने हैं 50। तो हमको क्या करना है कि ये जो सीट्स हैं वो कितनी कितनी ये 50 फार्मर्स के बीच में डिवाइड होगी। तो डिवाइड कर देंगे 50 से, सॉल्व करेंगे, डिवाइड की जगह हमारा मल्टीप्लाई और numerator and denominator interchange. Solve करने पे हमारा आंसर आएगा 11 बाई फोर। इट मीन्स ये हमारा क्या है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। नेक्स्ट फ्रैक्शन में चेंज करेंगे टू थ्री बाई फोर। तो हमारा जो फार्मर है वो कितनी सीट्स रिसीव करेगा, एक farmer two three by four K G. Fourteen दिया हुआ है, ट्रेन की डिस्टेंस दी है एंड टाइम दिया है। स्पीड हमको निकालनी है। ट्रेन की डिस्टेंस है three eighty three four by five kilometre and time दिया हुआ है four three by four hour. Speed हमको निकालनी है। तो स्पीड क्या होती है, distance upon time. It means three eight three four by four five divided by four three by four. अब जो डिस्टेंस दी हुई है वो हमारी मिक्स फ्रैक्शन में, it means सबसे पहले इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करेंगे वो नाइनटीन नाइन अपॉन फाइव, फिर हमारा फोर थ्री फोर टाइम जो दिया है इसको भी इम्प्रॉपर में चेंज करेंगे नाइनटीन अपॉन फोर, डिवाइड करेंगे तो डिवाइड का साइन क्या होगा, चेंज होगा, मल्टीप्लाई लगेगा और न्यूमरेटर डिनोमिनेटर इंटरचेंज। सॉल्व करने पे आएगा four zero four upon five. इसको हम मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो हमारा आंसर आएगा एट्टी फोर अपॉन फाइव। तो स्पीड जो है हमारी ट्रेन की वो क्या है eighty four upon five. Question number 15 था, three two upon five cloth का जो कॉस्ट दिया हुआ है वो कितना है हमारा one twenty seven upon ten. तो हमारा सबसे पहले हमने थ्री टू फाइव को क्या किया, इम्प्रॉपर में चेंज किया तो कितना हुआ सेवनटीन अपॉन फाइव। तो सेवनटीन अपॉन फाइव मीटर जो क्लॉथ है उसकी टोटल कॉस्ट क्या है twelve zero seven upon ten. हमको वन मीटर क्लॉथ की कॉस्ट निकाल ली है तो क्या करेंगे twelve zero upon seven by ten को हम fifteen upon seven, seventeen upon five से डिवाइड करेंगे। डिवाइड का साइन चेंज होगा, मल्टीप्लाई, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर की वैल्यू इंटरचेंज, कट हो जाएगा सेवेंटी सेवेंटी वन जा twelve zero seven and five two जा ten, seventy one upon two, seventy one upon two आया। अब इसको हम मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो हमारा आंसर आएगा thirty five one by two. It means जो वन मीटर क्लॉथ है उसकी जो कॉस्ट है वो कितनी है thirty five one by two. I hope आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज और नेक्स्ट चैप्टर्स के सॉल्यूशन और उनके आंसर देखेंगे। Thank you for watching.